Hello student, myself SHAILESH KUMAR MAURYA और आज हम अपने M.S.Chouhan के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपके Alkyl halides के LEVEL 2 का क्वेश्चन 4। क्वेश्चन फोर्थ के पार्ट ए में पूछा है कि आपको बताना है इन दोनों में से SN2 reaction ज़्यादा अच्छे से कौन करेगा। आपको पता है SN2 reaction का ऑर्डर क्या होता है, सबसे अच्छा 1 डिग्री, फिर 2 डिग्री, फिर 3 डिग्री। ये हमारा SN2 reaction का ऑर्डर होता है। यहाँ पे ये गिवन Alkyl halide है 1 डिग्री और यहाँ पे ये गिवन Alkyl halide है 2 डिग्री। तो ऑब्वियस ही बात है ये सी एच थ्री बी आर में क्या हो जाएगा, SN1 reaction ज़्यादा अच्छे से हो जाएगा। ठीक, आइए बी ऑप्शन को देखते हैं। SN1 reaction किस में ज़्यादा अच्छे से होगा, तो SN1 reaction का हमको पता है सबसे अच्छा होता है 3 डिग्री में, फिर 2 डिग्री में, फिर 1 डिग्री में। ये SN1 का ऑर्डर होता है। अब ये गिवन Alkyl halide यहाँ पे क्या है 2 डिग्री और ये कैसा है अभी हमने देखा था 1 डिग्री। तो ऑब्वियस बात है इस गिवन Alkyl halide में क्या हो जाएगा, SN1 reaction ज़्यादा अच्छे से हो जाएगा। ठीक है, अब सी में पूछा है undergoes an E two reaction to give one two diphenyl propene. ठीक है, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा एक बार हम यहाँ पे देखते हैं। देखो ये जो हमें गिवन स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है, इसको मैं एक बार यहाँ पे फिर से रीड्रॉ कर देता हूँ, ध्यान से देखिएगा समझ में आ जाएगा। यहाँ पे लगा हुआ है फिनाइल, यहाँ पे है बी आर, यहाँ पे लगा हुआ है सी एच थ्री, यहाँ पे फिर से फिनाइल है, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन। मैंने आपको कई बार बताया है फिशर की एक प्रॉपर्टी होती है कि ये दोनों जो पोजीशंस होती हैं ये आपस में कैसी होती हैं, 180 डिग्री। तो अगर आप इसका न्यूमैन स्ट्रक्चर बनाओगे तो उस गिवन न्यूमैन स्ट्रक्चर में ये दोनों जो पोजीशन होंगी और ये दोनों जो पोजीशन होंगी ये क्या हो जाएंगी आपस में 180 डिग्री के एंगल पे आपको बनानी पड़ेंगी। ठीक है, अब ज़रा सा ध्यान से देखो, ये बात समझ ली आप तो अब इस क्वेश्चन को करना आसान हो जाएगा। ठीक है, इसको यहाँ पे मैं एक बार सॉल्व करता हूँ। देखो इस गिवन कंपाउंड का मैं यहाँ पे न्यूमैन स्ट्रक्चर बनाता हूँ, तो हमने एक इस तरह से न्यूमैन स्ट्रक्चर बनाना है। ठीक, अब ज़रा ध्यान से देखना, ऊपर क्या लगा दिया हमने, फिनाइल, इसके लेफ्ट साइड में H है तो यहाँ पे लगा दिया H, राइट साइड में बी आर है तो लगा दिया बी आर। अभी मैंने बताया था ये दोनों पोजीशन आपस में 180 डिग्री, तो ये है बी आर। ठीक है, तो इसके 180 डिग्री पे यानी इस पोजीशन पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा। अब ये है हाइड्रोजन, तो इसके 180 डिग्री पे एक और हाइड्रोजन है तो उसके 180 डिग्री पे यहाँ पे एच आ जाएगा और यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा पी एच जो बचा। लेकिन अभी भी आप ध्यान से देखो, अगर अभी भी आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमें पता है जो ई टू एलिमिनेशन होता है वो होता है एंटी एलिमिनेशन, यानी दोनों ग्रुप एक दूसरे से 180 डिग्री के एंगल पे होने चाहिए। लेकिन अगर आप ज़रा ध्यान से देखो यहाँ पे तो ये है आपका बी आर और ये है मान लीजिए एच, लेकिन ये दोनों अभी 180 डिग्री के एंगल पे तो है नहीं। तो हमने क्या किया, इस गिवन स्ट्रक्चर को 120 डिग्री के एंगल से रोटेट करा दिया। तो अगर 120 डिग्री के एंगल से रोटेट करा देंगे तो देखिए न्यूमैन स्ट्रक्चर हमको किस तरह से दिखने लग जाएगा फिर ये। ठीक, ये फ्रंट वाले कार्बन पे, इस पर्टिकुलर कार्बन पे तो कोई चेंज नहीं आया, तो यहाँ पे अभी भी ये रहेगा बी आर, ऊपर रहेगा इस तरह से पी एच और यहाँ पे रहेगा एच। लेकिन इस पीछे वाले स्ट्रक्चर को हमने क्या किया, इस तरह से 180 डिग्री के एंगल से, सॉरी 120 डिग्री के एंगल से रोटेट करा दिया। तो यहाँ पे आ जाएगा एच, यहाँ पे आ जाएगा सी एच थ्री और इस डायरेक्शन में आ जाएगा पी एच, ये हो जाएगा। अब आप देख सकते हो यहाँ से क्या देख सकते हो आप कि अब देखो एच बी आर का एलिमिनेशन हो सकता है, यहाँ से एच और यहाँ से B R. H B R क्या होगा, ईजिली हमारा यहाँ से निकल जाएगा। तो अगर एच बी आर ईजिली से निकल जाएगा तो आपका गिवन फिशर स्ट्रक्चर में देखो, जब ये बी आर को निकाल दो यहाँ से और यहाँ से एच को निकाल दो तो आप क्या देख सकते हो, ये जो पी एच पी एच होंगे ये डबल बॉन्ड के एक तरफ आ जाएंगे और डबल बॉन्ड के एक तरफ क्या आ जाएंगे, एच और सी एच थ्री आ जाएंगे। शायद यही स्ट्रक्चर हमको यहाँ पे बनाना भी था। तो इस तरह से जब भी आपको एलिमिनेशन का कोई सा भी क्वेश्चन हो तो आपको पहले क्या करना चाहिए, गिवन फिशर स्ट्रक्चर से न्यूमैन स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट करना चाहिए। फिर देखना चाहिए कि जो भी ग्रुप्स हैं क्या वो 180 डिग्री के एंगल पे हैं। अगर 180 डिग्री के एंगल पे नहीं है तो उनको रोटेट करके 180 डिग्री के एंगल में लाइए, फिर एलिमिनेशन रिएक्शन करिए। अब ये बी आर और एच निकल जाएगा तो आपका जो गिवन फिशर स्ट्रक्चर था वो आपको कुछ इस टाइप से दिखने लग जाएगा। मैं एक बार यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। ये हो जाएगा पी एच, इस तरह से हो जाएगा एच, यहाँ पे हो जाएगा पी एच और इस तरह से आ जाएगा सी एच थ्री। ये स्ट्रक्चर हमको यहाँ पे दिखने लग जाएगा, ठीक है, इस टाइप से देखने लग जाएगा। तो देखो यही हमको ड्रॉ भी करना था, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस वजह से हमारा इसमें आंसर क्या हो जाएगा, ये फर्स्ट वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है। एक सिमिलर क्वेश्चन और इसी टाइप से, उसको आप देखो तो आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन डी, क्वेश्चन डी से पहले एक बार क्वेश्चन ई कर लेते हैं। बोलता है undergoes an S N one reaction more rapidly. तो यहाँ पे देखो ये जो आ, कार्बन है, ये पर्टिकुलर कार्बन जिससे ब्रोमीन अटैच है, ये तो एक S P two hybridised carbon है और यहाँ पे वो कैसा है आपका एस पी थ्री है। आपको पता है किसी भी एस पी टू कार्बन पे कोई सा भी substitution reaction नहीं हो सकता। तो जब substitution reaction नहीं हो सकता तो इसमें तो हमारा आंसर ही नहीं हो सकता। सिंपली हमारा ये आंसर क्या हो जाएगा। अब आइए करते हैं अपना question number D. Question D में आप देखिए हमसे पूछ रखा है कि इन दोनों में से ऐसा कौन सा कंपाउंड है जिसके साथ अगर एन ए आई की रिएक्शन कराई जाए तो क्या देना चाहिए, Z one two diphenyl propene. तो Z one two diphenyl propene का स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, कुछ आपको Z one two diphenyl propene इस टाइप से दिखेगा, ठीक है। ये गिवन स्ट्रक्चर हो जाएगी Z one two diphenyl propene की। तो जो अभी आपको मैंने जस्ट इसी के part C of the question में, फोर्थ के सी पार्ट में अभी मैंने आपको बताया था कि एलिमिनेशन रिएक्शन कैसे कराना चाहिए। जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, आप इन दोनों का सबसे पहले न्यूमैन स्ट्रक्चर बनाओगे। न्यूमैन स्ट्रक्चर में दोनों ब्रोमीन या आयोडीन को आप लेके आओगे किस पे, 180 डिग्री के पोजीशंस पे लेके आओगे और एलिमिनेशन करके देखोगे। एलिमिनेशन करके देखने के बाद आप पाओगे कि ये जो पर्टिकुलर गिवन स्ट्रक्चर है ये केवल और केवल आप फाइंड कर सकते हो इस वाले स्ट्रक्चर से, इस वाले स्ट्रक्चर से नहीं होगा।
सेम काम करना है जो सी पार्ट में किया वही यहाँ पे भी करोगे। आप देखोगे कि इसी वाले स्ट्रक्चर से वो चीज़ आप पा पाओगे, बाकी इस वाले स्ट्रक्चर से वो चीज़ फिजिबल नहीं हो पाएगी। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। सिमिलर है इसीलिए उसको सॉल्व दोबारा नहीं करें, ठीक है। अब आइए चलते हैं।